हेलो एवरीवन तो गाइस आज हम बनाने वाले हैं chocolate sprinkle जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं क्योंकि इन्हें बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और जब ये किसी भी चीज़ के ऊपर लगाए जाते हैं, जैसे कि ice cream, cake, muffin, cold coffee, mango shake, chocolate shake, pastry, किसी के ऊपर भी आप इनको लगाइए, देखने में तो सुंदर लगते ही हैं और खाने में तो chocolate है तो chocolate किसे पसंद नहीं होती है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कि जब मार्केट में आप स्प्रिंकल्स लेने के लिए जाते हैं तो आपको sprinkle मिल नहीं पाते हैं और इन्हें बनाना इतना ज़्यादा सिंपल है कि इतनी हेडेक लेने की ज़रूरत ही नहीं है। घर पे बनाइए, पाँच मिनट में मैक्सिमम बन के रेडी हो जाते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, अपने प्यारे से कमेंट कीजिएगा। अगर आपको और भी ऐसी वीडियोस देखनी है तो उसके लिए आपको क्या करना है वो भी मैं बता देती हूँ।
वीडियो के नीचे इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाना है और फिर इस घंटी को दबाना, ये बिल्कुल फ्री है। इससे क्या होगा, जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूंगी तो आपके पास तुरंत एक मैसेज आ जाएगा। अगर ये सब्सक्राइब का बटन लाल नहीं आ रहा है तो इसका मतलब है कि आप पहले ही बटन दबा के सब्सक्राइब कर चुके हैं, दोबारा बटन दबाने की ज़रूरत नहीं है।
तो यहाँ पे लिया है मैंने डार्क chocolate चिप्स और ये सिक्सटी रुपीज़ इस पर लिखा हुआ है, हंड्रेड ग्राम है, बट ये तैंतीस रुपये में यानी कि थर्टी थ्री रुपीज़ में मुझे मिले हैं। ये बहुत ही सस्ता होता है because इसमें हाइड्रोजनेटेड वेजिटेबल फ़ैट है, कोकोआ बटर नहीं है और इससे क्या होता है कि ये बहुत जल्दी पिघलता भी नहीं है। अगर आपको ये ना मिले तो आप कंपाउंड, डार्क कंपाउंड chocolate या फिर कोई भी डार्क chocolate इसकी जगह यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे लेना है हमें एक डबल बॉयलर और उसमें अपने जो chocolate है उसको पिघलाना है यानी कि मेल्ट करना है। मैंने क्या किया है, नीचे एक कटोरा रखा है बड़ा सा, उसमें थोड़ा पानी ले लिया है। पानी उतना लेना है कि ऊपर वाला जो कटोरा है यानी कि बाउल है जो कांच का, उसको ना छुए और जो आपकी फ्लेम है वो बिल्कुल लो होनी चाहिए, बिल्कुल कम होनी चाहिए और उस पर आपको मेल्ट करना है। ज़रूरी नहीं कि आप कांच का ही बाउल यूज़ करें, आप स्टील का बाउल भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस ध्यान एक बात का देना है, जब आपको लगे कि बाउल थोड़ा गर्म होने लगा है तो chocolate का जो बाउल है उसको गैस से हटा के साइड में रख के थोड़ा घुमाइए, जिससे कि वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए। और ठंडा होने पे आप दोबारा से इसे डबल बॉयलर के ऊपर रख के इसको मेल्ट कर लीजिए, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ। अभी मेल्ट हो गया और मैं इसे चार पाँच मिनट ऐसे ही रखूँगी जिससे कि थोड़ा ठंडा हो जाए, क्योंकि अगर हम गरम गरम से ही sprinkle बनाना शुरू कर देंगे तो वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे, गोल नहीं बनेंगे, बिल्कुल फ्लैट हो जाएंगे। तो अब हम क्या करेंगे कि एक कोन लेंगे, ये मेहंदी वाला कोन होता है ना जो, इस तरीके का आपको कोन बनाना है और उसमें जो हमने chocolate ली है उसको भर लेना है। और जो ये नीचे मैंने रखा हुआ ये बटर पेपर लिया मैंने, अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप कोई भी प्लास्टिक कवर, थोड़ा सा मोटा जो प्लास्टिक कवर आता है वो भी ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं इसको फैला रही हूँ लंबा लंबा करके। आपको जितने भी थिक चाहिए या जितने भी पतला चाहिए आपको स्प्रिंकल्स, उस हिसाब से आप जो अपनी कीप है उसकी शेप करें आगे से। तो अब हम क्या करेंगे, इसी तरीके से हम अपने पूरे जो sprinkle हैं उनको अच्छे से बना लेंगे। और अब हम इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज के अंदर रखेंगे, जिससे कि जो हमारे स्प्रिंकल्स हैं ये टाइट हो जाए। बस आपको ध्यान सिर्फ एक बात का देना है कि आप गरम-गरम chocolate से नहीं बनाएंगे, इनको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो अब मैंने इनको फ्रिज में रख लिया था और फ्रिज में मैंने पाँच मिनट रखा है। आपके पास अगर फ्रिज नहीं है तो आप इन्हें बाहर भी रख सकते हैं, थोड़ी सी देर में ये टाइट हो जाते हैं। तो देखिए किस तरीके से मैं चाकू से इनको काट रही हूँ। जैसे भी छोटे बड़े किसी भी साइज़ में आपको चाहिए उसी हिसाब से आप इनको कट कर सकते हैं। चलिए आपको एक चीज़ दिखा देती हूँ। जैसे कि हमने बताया था कि जो chocolate है उसको थोड़ा सा ठंडा करके तब sprinkle बनाना है, तो उससे देखिए कितना गोल गोल बना है हमारा sprinkle. अदरवाइज़ वो क्या होता, बिल्कुल फ्लैट हो जाता। तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। जो हमारे सारे स्प्रिंकल्स हैं उन्हें इसी तरीके से हम काट लेंगे और काट के आप क्या कर सकते हैं, एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हैं फ्रिज के अंदर और काफ़ी टाइम तक इन्हें यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए गाइस, हमारे जो स्प्रिंकल्स हैं वो बन के रेडी हैं। और सबसे बड़ी बात, ये मार्केट के जो स्प्रिंकल्स आते हैं उनसे बहुत ज़्यादा सस्ते बनते हैं घर पे और बहुत टेस्टी भी होते हैं। तो एंजॉय कीजिएगा गाइस ये यमी सिंपल recipe.